Hello IGNOU student, sample paper के एक और वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा Sample Paper जो है वो सब्जेक्ट कोड है BHDLA 137। इसे आप important question answer PDF कह सकते हैं या फिर Guess Paper भी कह सकते हैं। इस पीडीएफ का उद्देश्य आपको एग्ज़ाम में अच्छे नंबरों से पास करवाना है। इस पीडीएफ में हम क्वेश्चंस के साथ-साथ उसके आंसर्स को भी बहुत ही स्लो स्क्रॉल करते हुए देखेंगे। आपको बताते चले, इस सब्जेक्ट का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी अपलोड किया जा चुका है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो उसे भी जाकर आप चेक कर सकते हैं। इस पीडीएफ को कंप्लीट एनालाइज करें, अपने एग्जाम की अच्छे से प्रिपरेशन करें और इसको देखने के बाद आप चाहें तो इसकी पीडीएफ को परचेज कर सकते हैं। उसके लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन और यहाँ स्क्रीन पे आपको हमारा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर वन, जो कि आपके एग्जाम में कुछ इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि विभिन्न प्रकार के संवादों का उल्लेख कीजिए। तो देखिए, संवाद कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में आपको बताना है। तो दो, दो देशों के बीच जो संवाद होता है यानी बातचीत होती है उसे शिखर वार्ता कहते हैं, तो ये भी एक प्रकार का संवाद है। दूसरा जो होता है साहित्य या कला संस्कृति के विषय पर संवाद हो सकता है। तीसरा हो सकता है फिल्म और नाटक के बारे में संवाद, तो इसे भी लिख सकते हैं। ज्ञान विज्ञान के बारे में जो संवाद होता है उसको एक आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, और व्यक्तिगत स्तर पे भी संवाद होता है। तो यहाँ पांच तरह के संवादों को डिस्क्राइब किया गया है, तो इसे आप ध्यानपूर्वक देख लीजिए। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो के सेटिंग में जाकर इसको हाई पिक्चर क्वालिटी पे करके देखें ताकि आपको ये क्लियर दिखे। वर्ड्स जो है इसमें काफ़ी छोटे टाइप किए गए हैं, जिसकी वजह से आपको इस पीडीएफ को देखने में या इनके वर्ड्स को देखने में प्रॉब्लम हो सकता है। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से आपसे पूछा जा सकता है कि संप्रेषण में भाषा और लिपि का क्या महत्व है। तो संप्रेषण में भाषा और लिपि का क्या महत्व है उसको एक्सप्लेन करना है। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो सकता है कि टिप्पणी लेखन किसे कहते हैं, टिप्पणी लेखन क्या होता है उसके बारे में बताना है आपको। तो देखिए, इसका आंसर आप कुछ इस प्रकार से लिख सकते हैं कि प्रशासनिक पत्राचार में टिप्पणी तथा आलेख का विशेष महत्व होता है। कार्यालय में आए पत्र अथवा कार्यालय की स्वतंत्र आवश्यकताओं की संपूर्ति के लिए टिप्पणी तैयार की जाती है। तो देखिए, जो टिप्पणी का मुख्य योग होता है, योगदान होता है या यूज़ होता है, इसका हमें कार्यालयों में, कार्यालयों में यानी कि ऑफिसेज में देखने को मिलता है। तो इसके बारे में आप अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो सकता है कि संप्रेषण के किन्हीं पांच तत्वों का उल्लेख कीजिए। तो संप्रेषण के पांच तत्व कौन से होते हैं? पहला होता है स्रोत, दूसरा होता है व्यक्तित्व क्षमता, तीसरा होता है विचार, चौथा होता है संप्रेषण और पांचवा पॉइंट इसमें आएगा माध्यम। तो इन पांच पॉइंटों को आप अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। इसके अलावा भी कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट दिए गए हैं जिन्हें देख सकते हैं आप। संदेश, प्रतिपुष्टि और एक और है यहाँ पे संकेतकरण एवं संकेतवाचक, तो ये भी सारे हैं इसके, और एक संदर्भ। तो आपको इस क्वेश्चन में केवल पांच ही डिस्क्राइब करने के लिए बोला गया था, तो आप पांच को ही डिस्क्राइब कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन हो सकता है कुछ इस प्रकार से कि व्यावसायिक पत्र का अर्थ, उल्लेख, लिखने का ढंग और प्रकार पर चर्चा कीजिए। तो व्यावसायिक पत्र यानी ऑफिशियल जो पत्र लिखा जाता है, लेटर लिखा जाता है, उसका अर्थ बताना है आपको, उसके उद्देश्य बताना है और किस ढंग से लिखा जाता है उसके बारे में विथ एग्जाम्पल आप यहाँ एक चर्चा कर सकते हैं, उसके बारे में बताना है। अगले क्वेश्चन की तरफ अब हम बढ़ते हैं। दोस्तों आपको बता दें इस पीडीएफ में तीन सेट आपको सॉल्व पेपर प्रोवाइड करवाया जा रहा है। इस वीडियो में हम आपके लिए दो सेट को स्क्रॉल करेंगे, क्योंकि अगर तीनों ही सेट को एक्सप्लेन किया गया तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी। तीनों सेट आपको मिल जाएगा जब आप इसके पीडीएफ को परचेस करेंगे, तो पीडीएफ में आपको ये तीनों ही सेट मिलेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कुछ इस प्रकार से हो सकता है, भाग ख से अपने द्वारा पठित किसी कहानी की भाषा की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। देखिए एक आपको कह रहा है कि अगर आपने कोई की कहानी पढ़ी हो और उस कहानी की भाषा की क्या विशेषताएं थी उसके बारे में आपको बताना है। तो एक कहानी का जिक्र करते हुए आपको उसकी भाषा के बारे में विस्तारपूर्वक अच्छे से एक्सप्लेन करना होगा। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से हो सकता है कि बोलचाल की भाषा का लिप्यंकन क्यों आवश्यक है। जो हम बोलचाल की भाषा होती है उसकी लिप्यंकन क्यों आवश्यक है, लिपिबद्ध करना उसको क्यों आवश्यक है, उसके बारे में आपको बताना है। क्वेश्चन सेवन्थ हो सकता है, भाषा में किस प्रकार के आचरण को मर्यादा के खिलाफ माना जाता है। तो मर्यादा के खिलाफ कौन सी भाषा होगी जो जिसमें अभद्रता देखने को मिलेगी। हम ऐसे शब्दों का इस्तेमाल, गलत शब्दों का या अश्लीलता का प्रयोग करते हैं तो भाषा की अभद्रा अभद्रता मानी जाएगी। क्वेश्चन एट आपसे पूछा जा सकता है कि भाषा के उपयोग पर टिप्पणी लिखिए। तो भाषा के उपयोग किस प्रकार से आवश्यक है, उसकी क्या योग्यता है, उसके बारे में आप बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे कुछ जो इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि पत्र लेखन का अर्थ बताते हुए पत्र लिखने संबंधी आवश्यक बातों का उल्लेख कीजिए। तो पत्र लेखन का अर्थ बताना है और उसके लिखने संबंधी में कौन सी आवश्यक बातों का ध्यान रखना होता है, इसको आप एक्सप्लेन करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन हो सकता है, व्यक्तिक लेखन की भाषा किस प्रकार की होती है, प्रत्येक विधा के संबंध में बताइए। तो यहाँ आपको व्यक्तिक लेखन की भाषा के बारे में बताना है, तो इसे भी आप ध्यानपूर्वक देख लेंगे। अब बढ़ते हैं हम इसके अगले सेट की तरफ, जो कि आपके लिए वो भी हम कंप्लीट स्लो स्क्रॉल कर देते हैं, इसे ध्यानपूर्वक देख सकते हैं। इस वीडियो में बने रहें। Thanks for watching.